हेलो केम छो मेरे बच्चों, फौजी बैच में आप लोगों का स्वागत है। नमस्ते, वड़कम, सत श्री अकाल, सलाम वालेकुम। आगे बढ़ते हैं, हम लोग पढ़ रहे थे scientific devices used in daily life. हमने पहले कुछ डिवाइसेस के बारे में पढ़ा, जैसे कि डायनेमो, जैसे कि एमीटर, जैसे कि बैरोमीटर, और हमने समझा कि वो डिवाइसेस करते क्या हैं और उनकी फोटोज भी देखी कि वे दिखते कैसे हैं। ये आगे बढ़ते हैं, काफी इंटरेस्टिंग डिवाइस आप लोगों को बताने जा रहा हूं जिसके बारे में आपने शायद कभी नहीं सुना होगा। बहुत इंटरेस्टिंग है, क्यों इंटरेस्टिंग है अभी बताऊंगा तो पता चल जाएगा। तो अगले डिवाइस का नाम है endoscope. This device is very interesting. ये मेरा one of the favourite devices है क्योंकि बहुत मेरे को मजेदार सा लगता है। कैसे मजेदार लगता है देखो, Endoscope एक मशीन है, एक डिवाइस है जिसका यूज करते हैं to examine internal parts of the body. मतलब आप एक जिंदा इंसान के अंदर क्या है वो देख सकते हो इस मशीन से। कैसे? देखो Endoscope कैसा होता है। ये एक पतली सी ना, यहाँ पर देखना डायग्राम में पाइप होती है, ठीक है। इस पाइप के अंदर लगा रहता है छोटा सा कैमरा और उस पाइप को आपके मुंह के अंदर डालते हैं और उस मुंह के अंदर से लेकर पूरा स्टमक, स्टमक इंटेस्टाइन तक जाता है और आप पूरे रास्ते में देख सकते हैं कि भैया ठीक से कुछ है कि नहीं, कुछ इन्फेक्शन तो नहीं हुआ है, है ना। उसमें लाइट भी लगी रहती है अंदर में छोटी सी, तो वो लाइट भी चालू रहती है, तो लाइट से भी अंदर दिखता है कि है क्या। यहाँ पर देखो ना डायग्राम में क्या हो रहा है। यहाँ पर आप अगर देखो तो आपको रियलाइज होगा कि इस डायग्राम में, इस डायग्राम में ये Endoscope लगा हुआ है और ये इसके मुंह पे है और मुंह के अंदर स्टमक, स्टमक का पूरा फोटो दिख रहा है यहाँ पर स्क्रीन पे, मॉनिटर पे। कितना गजब का मशीन है, सोचो अंदर की चीजें दिखा दिया बिना चीड़े फाड़े, बिना काटा पीटी किए। कोई इन्फेक्शन है तुरंत पता चल गया। बड़ा हाँ थोड़ा सा पेनफुल होता है क्योंकि आपके मुंह के अंदर समझ रहे हो ना <laughs> कुछ डाल दिया तो थोड़ा है प्रॉब्लम, बट ठीक है यार, अभी साइंटिफिक डिवाइस है, अच्छा है, बाद में हो सकता है और, और छोटा और पतला बना दे, है ना। ये देखो वहां पर दूसरी वो मैडम डॉक्टर साहिबा यहाँ पर आराम से इसके मुंह पे Endoscope डाल के चेक कर रही है कि भैया कैसा है उसके बॉडी के अंदर का, ठीक है। तो this is one of my favourite devices. Moving on, I think ये भी आप लोगों को अच्छा लगा होगा ना, क्योंकि ये पहली बार आपने सुना होगा। मतलब लाइक मैं भी जब छोटा था तो मुझे नहीं पता था ये सब कुछ होता है। एंडोस्कोपी, एंडोस्कोपी वर्ड सुना था मैंने, पर पता नहीं था कि ऐसा कुछ होता है। हाँ ठीक है, ये इंडिया में उतना कॉमन नहीं है, अमेरिका, अमेरिका में ये काफ़ी कॉमन हो रखा है। तो उनको तो वहाँ के लोगों को तो ये पहले से पता रहता, उनके लिए कोई सरप्राइज नहीं था, आपके लिए सरप्राइज था ये। अगला आते हैं, नेक्स्ट है Fathometer. मैं थोड़ा सा पानी पी लेता हूँ, पता नहीं क्यों प्यास लग रही है बोलते बोलते, है ना। अभी तो बोलते हुए दो ढाई मिनट भी नहीं हुए हैं।
हम्म, है ना, जहाँ shresth sir वहां पर shresth sir का बॉटल। तो ये बॉटल आपको परमानेंट दिख गया होगा कि भाई हाँ shresth sir हमेशा स्टील का बॉटल लेके चलते हैं, जहाँ प्यास लगा पानी गटेक लेते हैं। तो ये अगला देखते हैं यहाँ पर, अगला जो आप लोगों का डिवाइस है, that device name is Fathometer. अब ये Fathometer बड़ा नाम अजीब सा लग रहा है, Fathometer ही क्या ही नाम है, बट इसका इंटरेस्टिंग एस्पेक्ट क्या है, that it is used to measure the depth of the ocean. एक समुद्र, महासमुद्र, ओशन मतलब महासमुद्र है ना, और ओशंस कितने टोटल अर्थ पे? पांच ओशंस हैं, नाम गिनवा देता हूं। पैसिफिक ओशन, इसको कैसे याद रखना है, पैसा याद रखना है, P A I S A, पैसा। Pacific Ocean, Atlantic Ocean, Indian Ocean, Southern Ocean, Arctic Ocean. इस पे कभी और क्लास में डिस्कशन कर लेंगे ज़्यादा, मैप वगैरह मैं ऑलरेडी मैं लाइव क्लास में आपको दिखा चुका हूँ, दोबारा से कोई वीडियो बनाकर मैं आप लोगों को ऐप पे डाल के बता दूंगा कि पैसा मतलब यानी कि ये पांच ओशंस के नाम कैसे याद करने, कहाँ हैं, कैसे दिखते हैं मैप के ऊपर। फिलहाल आते हैं वापस से अपने टॉपिक पे, which is Fathometer. Fathometer का यूज होता है किसी भी ओशन का डेप्थ पता करने के लिए। अब इंटरेस्टिंग क्या पता है, किसी भी ओशन का डेप्थ करना आसान नहीं है, डेप्थ पता करना। आप खुद सोच के देखो, अगर मान लो आपको कोई गड्ढा पता करना है, आप क्या करते हो, एक रस्सी लोगे नीचे तक शायद ट्रांसफर करो, या एक डंडा लोगे लंबा सा, चेक करोगे कि डंडा कहाँ पर जाके रुक रहा है, तो आपको एक लेंथ का आइडिया मिलता है। लेकिन ओशन कई किलोमीटर्स गड्ढे होते हैं, नीचे होते हैं किलोमीटर्स में, पाँच किलोमीटर, दस किलोमीटर, मतलब आप उतना लंबा तो रस्सी लेके जाओगे नहीं शिप्स वगैरह में, इतना लंबा रस्सी तो उठा ही नहीं पाओगे, कितना लंबा हो जाएगा सोचो ना, दस किलोमीटर का लंबा, तो वो तो पता कर नहीं पाओगे, तो दिक्कत हो जाएगा। तो आप ना एक scientific devices यूज करते हो जो आपको स्क्रीन पे एग्जैक्ट चीज बता देता है कि भैया कितना नीचे तक ओशन है, कि अगर आप यहाँ से डूबोगे तो कितना नीचे तक जाओगे तब जाके जमीन का सरफेस मिलेगा। हाँ याद रखना, समुद्र में भी जब नीचे जाते जाओगे ना तो आपको एक सरफेस मिल जाएगा जहां आप खड़े हो सकते हो। यानी कि एक तरीके से देखोगे तो जमीन हर जगह है, समुद्र में बस जमीन इतनी नीचे है कि दिखती नहीं है, तो हमको लगता है बस पानी ही पानी है, पर ओशन में भी नीचे जाओगे जाओगे तो फिर एक सरफेस मिल जाएगा आपको। तो वो सरफेस कितना दूर है ओशन के ऊपर से, है ना, ओशन में आप घुसोगे कितना दूर तक आपको जाना पड़ेगा सरफेस पाने के लिए, वो डेप्थ, वो गहराई बताता है हमारा Fathometer. सोच रहे हो वैज्ञानिकों ने क्या क्या इन्वेंट कर रखा है यार।
इतना गड्ढा है, आप पता कर लोगे कि कितना गड्ढा है। और इसी से हम बताते हैं कि मतलब मारियाना ट्रेंच आपने सुना होगा, दुनिया का सबसे ज़्यादा गड्ढा वाला एरिया है ओशंस में। वो कैसे पता चला? क्योंकि हर जगह साइंटिस्ट जा जाके, जब से ही मशीन बनाया है ना, हर जगह जा जाके बटन दबाते रहते हैं कितना गड्ढा है, कितना गड्ढा है, कितना गड्ढा है, ताकि पता चलते रहे। मान लो कल को कोई कोई साइंटिस्ट ने डिस्कवर किया कि मैरियाना ट्रेंच से भी ज़्यादा गड्ढे वाला कोई जगह है, तो बोलेगा ये मैं फेमस हो गया, देखो मैंने सबसे ज़्यादा गड्ढा वाला ढूंढ लिया जगह। तो खेलते रहते हैं, ठीक है, Fathometer से साइंटिस्ट। चलो आगे बढ़ते हैं। ये कुछ ऐसा दिखता है, आप देख सकते हो, ये देखो यहाँ पर बोट है, ये बोट पे इन्होंने लगा रखा है अपना, और बोट पे चल रहे हैं और वो मशीन चेक करके बता रहा है कितना गड्ढा है, कितना डेप्थ है। ये फ्रंट में ऐसा कुछ दिखता है। इसके और भी मतलब आपको फॉर्मेट अलग-अलग दिख सकते हैं, बट जो स्क्रीन है ना, स्क्रीन ऐसा ही दिखाई देता है। ये हाइट वाइट बताता है, जैसे देखिए यहाँ पर 48.1 मीटर लिखा हुआ है, तो ये इनका डेप्थ बता रहा है कि कितना डेप्थ है, 41 8.1 मीटर का गड्ढा है, ठीक है। ये यहाँ पर एग्जाम्पल में, वो जहाँ पर भी जाएंगे वहाँ के ओशन के हिसाब से पता चल जाएगा। अगला है Hygrometer. ओहो, Hygrometer, क्या घटिया नाम है। <laughs> Hygrometer. देखो बेटा, Hygrometer भी एक इंटरेस्टिंग सा डिवाइस है। क्यों मेरे को, मैं क्यों बोल रहा हूँ इंटरेस्टिंग सा डिवाइस, डिवाइस है, क्योंकि मेरे को ये यूजलेस लग रहा है। मतलब मेरे नज़रिए में क्यों ही बनाया है, क्या ही करेंगे इसका, बट ठीक है, अच्छी चीज़ है। हो सकता है साइंस के एक्सपेरिमेंट में काम आता हो, हो सकता है कि आता होगा कहीं ना कहीं तो काम आता होगा, तभी बना रखा है। तो क्या है Hygrometer, समझते हैं। Hygrometer जो है, it measures humidity in the air. Hygrometer क्या करता है, हवा में, एयर में ह्यूमिडिटी कितना प्रेजेंट है वो बताता है। तो सवाल आता है shresth sir जी ये बताओ ह्यूमिडिटी क्या होता है, प्लीज बताओ। ह्यूमिडिटी शब्द का मतलब होता है वाटर का वेपर। आप बोलोगे सर वाटर तो पता है, ये वेपर क्या होता है? वेपर मतलब गैस, ठीक है। तो वाटर जब गर्म करते हो तो आपने देखा होगा ना, वो गैस में कन्वर्ट हो जाता है। वाटर लिक्विड होता है, है ना। वाटर को अगर ठंडा कर दो तो आइस बन जाता है, आइस is solid, और आइस को गर्म करो तो पिघल के पानी बन जाता है which is liquid, और गर्म करोगे तो गैस बन जाता है। That gas is known as water vapour. तो वाटर को गर्म किया, वाटर गैस बन गया और उसका नाम पड़ गया वाटर वेपर। अब वाटर वेपर कितना है एयर में, क्योंकि गैस बन गया मतलब एटमॉस्फेयर में चला गया ना, तो एयर के अंदर कितना वाटर वेपर है, that is known as humidity. तो humidity is the presence of water vapour in air.
तो सवाल ये आता है कि किसी भी टेम्परेचर पे या किसी एरिया में एयर के अंदर कितना वाटर वेपर प्रेजेंट है, ये कैसे पता करेंगे, उसके लिए ये मशीन लगाते हैं जिसका नाम है Hygrometer. अब मेरे को ये बता दो इसका क्या काम आएगा, मतलब एटलीस्ट मेरे को तो नहीं दिख रहा है, आपको पता चले तो लाइव वाइव कभी क्लास में आता हूँ मैं ना, तो यूट्यूब वगैरह पे मेरे को एक बार बताना यार कि इसका यूज़ क्या है, मतलब कहाँ यूज़ होता होगा, मेरे को नहीं पता। हाँ ये है कि ये क्या करता है वो मैं आपको बता दे रहा हूँ, ठीक है। मेरे को तो बड़ा यूजलेस सा लग रहा है कि भैया एयर में कितना ह्यूमिडिटी पता कैसे चलेगा। हाँ ये ना, ये साइंटिफिक लैब्स में बड़ा यूज हो सकता है। जैसे कहीं कहीं पर ना दवाइयाँ बनाते हैं, मेडिसिन, जिस मेडिसिन में ना पानी अ, नहीं आना चाहिए थोड़ा भी। अब आप बोलोगे सर पानी कहाँ है, पानी लेकिन गैस में तो है ना। आप जैसे कि एक काम करना, कोई मिक्सचर है, ठीक है, फॉर एग्जाम्पल मिक्सचर है या बिस्किट है, बिस्किट को आप ना दो दिन के लिए या एक दिन के लिए ऐसे खुला पैकेट से बाहर रख के छोड़ देना। अब क्या होता है ना कि वो सिंधा जाता है, सिंधाना मतलब कि वो थोड़ा सॉफ्ट हो जाता है अगले दिन, क्योंकि उसमें ना पानी मिक्स हो जा, पानी आ जाता है उसके अंदर। वो पानी कहाँ से आया? एटमोस्फेयर से, एयर से, क्योंकि एयर में भी तो वाटर वेपर प्रेजेंट है। तो आपने बिस्किट को छोड़ दिया था खुले में, तो बिस्किट ने धीरे धीरे वाटर वेपर को एब्जॉर्ब कर लिया, पानी को एब्जॉर्ब कर लिया। तो कई मेडिसिन ऐसी होती हैं जो जब क्रिएट कर रहे होते हैं तो बाद में तो आपको पैकेट में मिलता है ना, तो पैकेट के अंदर तो वो एयर घुस ही नहीं सकता है, पर पैकेट में डालने से पहले वो बनाते हैं ना जहाँ पर फैक्ट्री में, वहाँ पर ज़्यादा अगर वाटर वेपर हो तो हो सकता है कि मेडिसिन सड़ जाए, खराब हो जाए। आप जब खाओ अपना बीमारी ठीक करने के लिए, पता चला आपको और बीमारी हो गया। तो हाँ, वहाँ पर इस टाइप के डिवाइसेस काम आएंगे कि भैया चेक करते रहें कि वाटर वेपर कहीं ज़्यादा तो नहीं है, ह्यूमिडिटी कहीं ज़्यादा तो नहीं हो गया ज़रूरत से। और अगर पता चला ज़्यादा है तो कुछ मशीन लगा के ह्यूमिडिटी कम करेंगे, फिर मेडिसिन बनाएंगे। हाँ, तो ये एक यूज़ मेरे नज़र में आ रहा है। और भी यूज़ हो सकता है, अगर आप सोचो कि मैं भी अभी सोचने बैठूंगा तो कई सारे यूज़ दिमाग में आ जाएं। बट हाँ, पहली बार जब मैंने इसके बारे में पढ़ा था तो मेरे को लगा हैं क्या ही है। <laughs> ठीक है, तो ह्यूमिडिटी यानी कि वाटर वेपर मेजर करने के काम आता है। दिखने में देखो यहाँ पर दिख रहा है, आप इस डिवाइस को अगर ध्यान से देखो तो आपको क्या रियलाइज होगा, you can see कि यहाँ पर नीचे में टेम्परेचर दिया हुआ है। नीचे में आप देखोगे तो there is a temperature कि कितना टेम्परेचर है, और ऊपर में दे रहा है कितना ह्यूमिडिटी है। ये Hygrometer देखो यहाँ पर छोटा सा लिखा हुआ है Hygrometer. तो ये क्या है, ये बता रहा है this equipment is telling you, temperature भी बता रहा है और आपको बता रहा है ह्यूमिडिटी कितना है। तो यहाँ पर जो डिवाइस की फोटो है इसमें दो चीज है, एक है Hygrometer जो कि ह्यूमिडिटी बता रहा है, और एक है थर्मोमीटर जो कि टेम्परेचर बता रहा है। अभी आगे चल के थर्मोमीटर के बारे में और डिस्कशन करेंगे कि थर्मोमीटर क्या होता है। हालांकि ज्यादातर आप लोगों, आप में से ज्यादातर को ये पता होगा कि थर्मोमीटर क्या होता है। थर्मोमीटर होता है जिससे अपन मेजर करते हैं टेम्परेचर। आपने जब भी फीवर वीवर में वो यूज किया होगा, अपने मुंह पे लगा के या अपने यहाँ पर लगाते हैं ना, उसमें वो टेम्परेचर बताता है बॉडी का। तो ये डिवाइस जो फोटो दिख रहा है उसमें ऊपर वाला पार्ट जो है, यहाँ पर ये वाला part, this part is hygrometer, humidity बता रहा है, नीचे वाला पार्ट है टेम्परेचर बताने वाला थर्मोमीटर। तो आगे बढ़ते हैं Hygrometer के बाद।
अगला डिवाइस है, अगला एक सेकेंड, Endoscope हो गया, Fathometer हो गया, Hygrometer हो गया। अब आते हैं Lactometer पे। चलो बड़ा इंटरेस्टिंग है Lactometer भी। क्यों? क्योंकि Lactometer जो है वो इंडिया में बड़ा काम का चीज़ है। आप एक बात बताओ, इंडिया में आप बचपन से दूध पी रहे हो, आपका दोस्त बचपन से दूध पी रहा है, आपके भाई बहन बचपन से दूध पी रहे हैं, आपके मम्मी पापा ने भी बचपन से दूध पिया था, और आप देखोगे तो हजारों साल से इंडिया में गाय और दूध की बहुत वैल्यू है। और आज भी आप देखोगे तो दुनिया का सबसे ज़्यादा मिल्क प्रोड्यूस करने वाला देश इंडिया है और सबसे ज़्यादा मिल्क कंज्यूम करने वाला देश भी इंडिया है। तो Lactometer क्या होता है? देखो लैक्टो वर्ड जहां पर भी आएगा ना, लैक्टो वर्ड जहां पर भी आएगा आप समझ जाना मिल्क से रिलेटेड कोई बातें चल रही हैं। तो Lactometer, Lactometer क्या करता है? It determines the purity of milk, है ना। तो अब ये मशीन के बारे में आपको पता चल गया। अब आप क्या करना, अमेज़न या फ्लिपकार्ट से ये खरीदना और अब से जो भैया आपको दूध देने जा दूध देने आते हैं उनकी असलियत आप पकड़ सकते हो कि भैया पानी मिलाए हो कितना, क्योंकि Lactometer क्या बताता है कि मिल्क कितना प्योर है। तो lactometer is a device used for determining purity of milk, कि भैया मिल्क कितना प्योर है और कितना पानी मिक्स है उसमें, या कितना कचरा डाल रखा है। डालते हैं ना बहुत सारे पानी वानी, दूध पाउडर मिक्स करके डाल देते हैं लोग, है ना, बेचने के लालच में, पैसा बनाने के लालच में। तो अब से आपके जो दूध वाले भैया हैं वो दूध लाएं घर पे तो Lactometer खरीदो, पहले बोलो एक मिनट भैया Lactometer से चेक करने दो, और गड़बड़ निकले तो चार जूते लगाना भैया को और बोलना अगले बार से पानी बिना मिलाए दूध देना। तो कैसा दिखता है देखो यहाँ पर, ये यहाँ पर डिवाइस है, ये ऐसा कुछ दिखाई देता है, है ना। This is the device, the device looks like this. क्या करना है आपको इसमें, आप टेस्ट ट्यूब में या किसी भी बर्तन में आप दूध लेना और दूध में ये Lactometer को ऐसे डुबा देना और Lactometer एक रीडिंग देगा, ठीक है, और वो रीडिंग से पता चलेगा आपको कि प्योर है या इम्प्योर है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अच्छा आगे बढ़ेंगे अगले वीडियो में। चार डिवाइसेस और डिस्कशन हो गई हमारी, Endoscope हो गया, Fathometer हो गया, Hygrometer, Hygrometer हो गया और Lactometer हो गया। ये चार डिवाइसेस के नाम थोड़े अलग हैं, ये थोड़ा नया नया है आपके लिए भी, तो ये वीडियो के चारों डिवाइसेस याद कर लो। इसके बाद जो नेक्स्ट वीडियो होगा उसमें फिर नेक्स्ट डिवाइसेस याद करेंगे। तो तब तक के लिए मिलते हैं, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, देखते रहिए shresth sir की क्लास। जय हिंद, टाटा, बाय।